नमस्कार दोस्तों, राधे राधे। आज की वीडियो है शारीरिक, मानसिक और आर्थिक रोगों से मुक्ति के लिए कार्तिक मास में करें ये 10 सरल उपाय। सनातन धर्म में हर माह का अपना अलग ही महत्व होता है। कार्तिक का महीना शुरू हो गया है। सनातन धर्म में कार्तिक का महीना बहुत ही महत्वपूर्ण माना जाता है। धार्मिक ग्रंथों के अनुसार यह महीना भगवान विष्णु जी को समर्पित होता है। कार्तिक के महीने में स्नान, दान आदि उपवास करने का भी विधान है। धार्मिक मान्यता के अनुसार इस महीने पवित्र नदियों में स्नान और गरीब असहाय लोगों को दान और उपवास करने से सभी प्रकार के कष्टों से मुक्ति मिलती है। इसी महीने में भगवान शिव और विष्णु जी तथा कार्तिकेय और तुलसी जी की पूजा का भी विधान है। इतना ही नहीं, अच्छे फल की प्राप्ति करने के लिए इस महीने माता लक्ष्मी जी की भी विशेष पूजा आराधना की जाती है। कार्तिक के महीने में तप और व्रत भी किया जाता है। इस महीने में किया गया सभी प्रकार की पूजा आराधना फलदायी माना जाता है। कार्तिक मास आरोग्य प्रदान करने वाला, रोग विनाशक, सद्बुद्धि प्रदान करने वाला तथा माँ लक्ष्मी जी की साधना के लिए सर्वोत्तम है। शरद पूर्णिमा के बाद से कार्तिक का महीना लग जाएगा। सभी माह में कार्तिक माह को सर्वश्रेष्ठ महीना माना गया है। यह माह पाप का नाश करके व्यक्ति के सभी संकट दूर कर देता है और धन, सुख, समृद्धि, शांति एवं निरोग प्रदान करता है। आइए जानते हैं कि इस माह में कौन से दस प्रमुख कार्य करने चाहिए। श्री हरि को बेहद प्रिय है कार्तिक माह। अयोध्या के ज्योतिषी पंडित वाल्मीकि जी बताते हैं कि कार्तिक का महीना आरंभ हो रहा है। अब की बार का कार्तिक इसलिए भी महत्वपूर्ण है क्योंकि चंद्र ग्रहण के एक दिन बाद ही शुरू हो रहा है। कार्तिक का महीना श्री हरि विष्णु जी के लिए समर्पित है। इस महीने में तुलसी जी की पूजा के साथ साथ भगवान विष्णु जी की भी पूजा करने का विधान है। इस महीने पूरे देश और दुनिया के लोग धार्मिक स्थलों पर जाकर पवित्र नदियों में स्नान कल्पवास करते हैं। साथ ही जगतपति भगवान विष्णु जी को प्रसन्न करने और माता लक्ष्मी जी की प्राप्ति के लिए अनेक प्रकार के उपाय भी करते हैं। कार्तिक माह में दीपावली का पर्व भी मनाया जाएगा। इसके अलावा एकादशी का पर्व भी इसी माह में है। धार्मिक दृष्टि से माह बहुत ही महत्वपूर्ण माना जा रहा है। कार्तिक महीने में करें ये उपाय नंबर वन, नदी स्नान। कार्तिक के पूरे माह में पवित्र नदी में स्नान करने का प्रचलन और महत्व रहा है। इस मास में श्री हरि जल में ही निवास करते हैं। मदन पारिजात के अनुसार कार्तिक मास में इंद्रियों पर संयम रखकर चाँद तारों की मौजूदगी में सूर्योदय से पहले ही पुण्य प्राप्ति के लिए स्नान नित्य करना चाहिए। कार्तिक माह में तुलसी के पौधे की पूजा करने का विधान है। इसके लिए सुबह शाम तुलसी के पौधे के पास घी का दीपक जलाए, साथ ही तुलसी चालीसा का पाठ भी करे।
ऐसा करने से माता लक्ष्मी जी जल्दी प्रसन्न होती है। नंबर दो, व्रत। इस दिन व्रत का भी बहुत अधिक महत्व है। इस दिन उपवास करके भगवान जी का स्मरण चिंतन करने से अग्निष्टोम यज्ञ के समान फल प्राप्त होता है तथा सूर्य लोक की प्राप्ति होती है। कार्तिकी पूर्णिमा से प्रारंभ करके प्रत्येक पूर्णिमा को रात्रि में व्रत और जागरण करने से सभी मनोरथ सिद्ध होते हैं। कार्तिक माह में रोजाना शाम को अपने घर के मंदिर में सात कपूर जलाए। ऐसा करने से घर में सकारात्मक ऊर्जा का प्रवेश होगा और घर में सुख शांति रहेगी। घर के लोगों के बीच झगड़े कलह खत्म होंगे। नंबर तीन, दीपदान। इस माह में दीपदान का बहुत ही अधिक महत्व है। नदी, तालाब और जगहों जगहों पर दीपदान करने से सभी तरह के संकट समाप्त होते हैं और जातक कर्ज से भी मुक्ति पा सकता है। कार्तिक मास में अष्टलक्ष्मी जी की पूजा करने का बड़ा महत्व है। अपार धन लाभ, संतान प्राप्ति और यश के लिए कार्तिक मास के हर शुक्रवार को अष्टलक्ष्मी जी की पूजा करें। अष्टलक्ष्मी जी की पूजा करने से देवी प्रसन्न होकर आपको एक साथ सभी कुछ प्रदान कर देती है। नंबर चार है भूमि पर शयन। इस माह में भूमि पर सोने से मन में सात्विकता का भाव निर्मित होकर सभी तरह के रोग और विकारों का समाधान होता है। कार्तिक मास में गंगा स्नान का बहुत ही बड़ा महत्व है। यदि ऐसा संभव ना हो तो किसी अन्य पवित्र नदी में स्नान करें या घर में नहाने के पानी में गंगा जल मिलाकर स्नान करें। इससे भगवान विष्णु जी की कृपा से आपके सारे कष्ट दूर होंगे। नंबर पाँच, तुलसी पूजा। इस माह में तुलसी की पूजा, सेवन और सेवा करने का बहुत ही ज्यादा महत्व है। इस कार्तिक माह में तुलसी पूजा का महत्व कई गुना माना गया है। नंबर छह, दलहन खाना मना है। कार्तिक महीने में उड़द, मूंग, मसूर, चना, मटर, राई आदि नहीं खाना चाहिए। लहसुन, प्याज और मांसाहार का सेवन न करें। नंबर सात, तेल लगाना मना है। इस माह में नरक चतुर्दशी, कार्तिक कृष्ण चतुर्दशी को छोड़कर अन्य दिनों में तेल लगाना वर्जित माना गया है। नेक्स्ट है नंबर आठ, इंद्रिय संयम। कार्तिक मास में इंद्रिय संयम में खासकर ब्रह्मचर्य का पालन अति आवश्यक बताया गया है। इसका पालन नहीं करने पर अशुभ फल की प्राप्ति होती है। इंद्रिय संयम में अन्य बातें जैसे कम बोले, किसी की निंदा या विवाद न करे, मन पर संयम रखे, खाने के प्रति आसक्ति ना रखे, ना अधिक सोए और ना अधिक जागे आदि। नंबर नौ, दान। इस महीने में दान का भी बहुत ही ज़्यादा महत्व होता है। अपनी क्षमता के अनुसार अन्न दान, वस्त्र दान और अन्य जो भी दान कर सकते हो, वह दान अवश्य करें। नंबर दस, पूजा। इस माह में तीर्थ पूजा, गंगा पूजा, विष्णु जी की पूजा, लक्ष्मी जी की पूजा और यज्ञ एवं हवन का भी बहुत ही अधिक महत्व है। इस दिन चंद्रोदय पर शिवा, संभूति, संतति, प्रीति, अनुसुईया और अक्षमा इन छह कृतिकाओं का अवश्य पूजन करना चाहिए। नंबर ग्यारह है, यदि आप भगवान विष्णु जी के उपासक है तो आप उन्हें और भी अधिक प्रसन्न करने के लिए इस पूरे महातुलसी के पौधे की पूजा कर सकते हैं। आप सुबह और शाम के वक्त तुलसी में घी का दीपक ज़रूर जलाए। साथ ही आपको तुलसी चालीसा का पाठ भी ज़रूर करना चाहिए। नंबर बारह है, यदि आप पूरे कार्तिक माह में शाम के वक्त घर के मंदिर में सात कपूर जलाते हैं तो घर में सकारात्मक ऊर्जा का प्रवेश होगा और यदि घर में सदस्यों के मध्य किसी भी प्रकार का मतभेद है तो वह भी सुलझ सकता है। इतना ही नहीं, सुबह और शाम की पूजा परिवार के सभी सदस्य मिलकर करते हैं तो यह और भी ज़्यादा फलदायक हो सकता है। नंबर तेरह है, कार्तिक मास में अष्टलक्ष्मी जी की पूजा ज़रूर करें। इससे आपको धन लाभ के साथ ही संतान लाभ, स्वास्थ्य लाभ और सुख शांति भी प्राप्त होगी। अष्टलक्ष्मी की पूजा आपको हर शुक्रवार को करनी चाहिए। आप चाहे तो कार्तिक के महीने में हर शुक्रवार के दिन आप अष्टलक्ष्मी जी का व्रत भी रख सकते हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि देवी लक्ष्मी जी के विजय लक्ष्मी, विद्या लक्ष्मी, धन लक्ष्मी, गज लक्ष्मी, संतान लक्ष्मी, वीर लक्ष्मी, भाग्य लक्ष्मी, धान्य लक्ष्मी और आदि लक्ष्मी जी का पाठ स्वरूप है। यदि आप अष्टलक्ष्मी जी की पूजा करती है तो देवी प्रसन्न होकर आपको एक साथ सभी कुछ प्रदान कर देती है। नंबर चौदह है, घर की सुख शांति को बढ़ावा देने के लिए आपको कार्तिक माह में हर दिन गंगा स्नान करना चाहिए। ज़ाहिर है, ऐसा करना आपके लिए मुश्किल हो सकता है, इसीलिए आप हर दिन स्नान करने वाले पानी में थोड़ा गंगा जल मिला ले। इसके साथ ही आपको काले तिल भी पानी में डालकर स्नान करना चाहिए। इससे आपका मन शांत रहेगा और घर में फैली अशांति कम होगी। नंबर पंद्रह है, कार्तिक के महीने में आपको अपने भोजन में भी थोड़े बदलाव करने चाहिए। वैसे तो इस महीने में मूली खाने का विशेष महत्व है। यदि आप भी अपने भोजन में मूली शामिल कर सकते हैं तो आपको बता दें कि आप कार्तिक के महीने में श्री कृष्ण जी को मूली भोग में भी चढ़ा सकते हैं। इससे भी वह बेहद प्रसन्न हो जाएँगे। इसके अलावा आपको कार्तिक के महीने में दूध से बनी चीज़ें ही ज़्यादा खानी चाहिए। इस महीने में आपको उड़द की दाल, तिल, प्याज, लहसुन, मांस और मदिरा आदि का सेवन नहीं करना चाहिए। नंबर सोलह है, पूरे माह तीस दिन तक कार्तिक स्नान और व्रत का पालन नहीं कर पा, पाने वाले भक्तों के लिए यह पाँच दिन बहुत ही महत्वपूर्ण बताए गए हैं। इनमें देवउठनी एकादशी, द्वादशी, त्रयोदशी, बैकुंठ चतुर्दशी एवं कार्तिक पूर्णिमा शामिल है। इन तिथियों पर किए जाने वाले स्नान, दान, दीपदान से अक्षय पुण्य और भगवान जी की विशेष कृपा प्राप्त होती है। इस पूरे माह में ब्रह्म मुहूर्त में स्नान का विशेष महत्व माना गया है। नंबर सत्रह है। मान्यता है कि कार्तिक के पूरे महीने में सूर्योदय के पहले उठकर नदी तालाब में स्नान और दान करने से बैकुंठ लोक की प्राप्ति होती है। पंडित चतुर्भुज पांडे ने बताया है कि कार्तिक व्रत का बारह वर्ष का संकल्प होता है। वहीं पंडित लक्ष्मी नारायण शास्त्री ने बताया है कि इस दिन घाट पर स्नान कर गाय के गोबर से लीपना चाहिए। रंगोली बनाकर भगवान श्री गणेश जी का पूजन करने से दस दिग्पाल प्रसन्न होते हैं। यह हमारे विभिन्न अंगों की रक्षा करते हैं। नंबर अट्ठारह है। प्रबोधिनी एकादशी पंडित यशोवर्धन चौबे ने बताया है कि दिन भर उपवास रखकर शाम को गन्ने के मंडप में भगवान शालिग्राम और माता तुलसी जी का विवाह कराना चाहिए। रात्रि जागरण कर भजन कीर्तन करने से वैष्णव पद प्राप्ति होती है। द्वादशी पूजन पंडित केशव गिरी महाराज ने बताया है कि कार्तिक शुक्ल पक्ष की द्वादशी पर भगवान दामोदर और गोमाता का पूजन करना चाहिए। जल से भरे हुए घड़े में सुपारी, स्वर्ण, रजत धातु डालकर दान करने से भगवान प्रसन्न होते हैं। इससे घर में लक्ष्मी जी का वास होता है और साल भर धन वर्षा होती रहती है। साथ ही विष्णु लोक की भी प्राप्ति होती है। नंबर उन्नीस है, त्रयोदशी पूजन पंडित रामगोविंद शास्त्री जी ने बताया है कि इस दिन सुबह उठकर प्रदोष काल में स्नान करना चाहिए। बत्तीस दीपक प्रज्वलित कर भगवान शिव का पंचाक्षर स्तोत्र से अभिषेक और मौन व्रत धारण करने से माता गौरी प्रसन्न होती है। माँ पार्वती के आशीर्वाद से धन संपदा की प्राप्ति होती है। नंबर बीस है बैकुंठ चतुर्दशी। पंडित सनत कुमार खम्परिया ने बताया है कि कार्तिक शुक्ल पक्ष की बैकुंठ चतुर्दशी पर अरुणोदय काल में भगवान विश्वनाथ का पूजन करें। इस दिन हरि और हर का मिलन होता है। दोनों ही गंगा जी में जल क्रीड़ा करते हैं। इस दिन पंचगव्य और गंगा जल से स्नान करके मनुष्य को सभी प्रकार के रोगों से मुक्ति मिल जाती है। नंबर 21 है द्वादशी पूजन। पंडित केशव गिरिराज महाराज ने बताया है कि कार्तिक शुक्ल पक्ष की द्वादशी पर भगवान दामोदर और गोमाता का पूजन करना चाहिए। जल से भरे हुए घड़े में सुपारी, स्वर्ण रजत धातु डालकर दान करने से भगवान विष्णु जी प्रसन्न होते हैं। इससे घर में लक्ष्मी जी का वास होता है और साल भर धन वर्षा होती है। साथ ही विष्णु लोक की प्राप्ति भी होती है। त्रयोदशी पूजन शास्त्री ने बताया है कि इस दिन सुबह उठकर प्रदोष काल में स्नान करना चाहिए। बत्तीस दीपक प्रज्वलित कर भगवान शिव का पंचाक्षर स्तोत्र से अभिषेक और मौन व्रत धारण करने से माता गौरी प्रसन्न होती है। तो फ्रेंड्स, ये थी आज की वीडियो। I hope आपको पसंद आई होगी। पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। चैनल पर न्यू आते हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा फ्रेंड्स। मैं आप लोगों से मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए राधे राधे, जय माता दी।